जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का टेस्टबुक सुपर कोचिंग पर। मैं हूं आप सभी की मैथ्स फैकल्टी हिमांशु गुप्ता। झारखंड सहायक आचार्य, झारखंड टीचर भर्ती आप सभी को पता है, इसकी छब्बीस हज़ार एक पोस्ट जो है आपकी रिलीज़ की गई थी, निकली थी, और वहाँ पर आपका जो सीटेट है वो भी अब अलाउ कर दिया गया है। लेकिन सिर्फ एक कंडीशन वहाँ पर यह थी कि आप सीटेट अदर स्टेट टेट भी आप क्वालिफाइड हैं, लेकिन लेकिन आप यहाँ पर सिर्फ वही कैंडिडेट्स फॉर्म फिल कर सकते हैं जो झारखंड के निवासी हैं। इसका मतलब आपके पास झारखंड का डोमिसाइल होना चाहिए। अब उसके आधार पर अभी जब ctet allowed नहीं था, जब वो नोटिस रिलीज नहीं किया गया था, जब इस वेबसाइट के ऊपर, इस वेबसाइट के ऊपर ये जो एप्लीकेशन फॉर्म का जो लिंक है, ठीक है, ये जो एप्लीकेशन फॉर्म का जो अप्लाई वाला जो लिंक है, ठीक है, ये अभी ऑन हो रहा है। जब तक ये लिंक यहाँ पर अपलोड नहीं हुआ था, जो आपको ये लिंक दिख भी रहा होगा, ठीक है, link for online application for resident of Jharkhand holding a CTET certificate और a certificate issued by neighbouring states, है ना। तो नेबरिंग स्टेट्स यानी कि अलग राज्य के जो टेट हैं, है ना। और ये खैर अब ये नहीं, अब न्यू रजिस्ट्रेशन ले रहा है, जैसे मैंने आप सभी को बताया था कि सिर्फ चार दिन तक ही वो न्यू रजिस्ट्रेशन ले रहा था और आ, कल पेमेंट की जो थी वो लास्ट डेट थी, तो यहाँ पर ये हो चुका है। साथ ही साथ आप इसमें अगर कोई बदलाव करना चाहते हैं तो कल की वो डेट आपके लिए दी गई है छब्बीस जन, छब्बीस जनवरी, ठीक है। आप इस फॉर्म में जो भी आपकी इवन जो लैंग्वेज है वो भी आप चेंज कर सकते हैं। कई बच्चों का ये सवाल भी आया था कि सर अगर मैंने पार्ट वन में हिंदी रखा हुआ है तो क्या मैं पार्ट टू में हिंदी रख सकता हूँ? जी बिल्कुल रख सकते हैं, आप दोनों ही पार्ट्स में हिंदी रख सकते हैं या फिर दोनों पार्ट्स में इंग्लिश रख सकते हैं, या कोरथा या नागपुरी, जो भी आप रखना चाहते हैं, उर्दू रखना चाहते हैं, बंगाली रखना चाहते हैं, वो आप रख सकते हैं, डेट्स अप टू यू, ठीक है। अच्छा, अब साथ ही साथ मैं आप सभी के सामने ये जो सेशन लेके आया हूँ ये इसलिए लेकर आया हूँ कि जिस एग्ज़ाम की हम तैयारी करने जा रहे हैं उसके बारे में हमें यह भी पता होना चाहिए कि कितना Competition है। देखिए अभी तक जो आंकड़े थे, मैंने आपसे कहा था कि चौबीस तारीख तक के बाद मेरे पास वो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, बिकॉज जितने भी कैंडिडेट्स जो अब सीटेट या अदर स्टेट टेट एप्लीकेबल किए गए थे उन्होंने फॉर्म फिल कर दिया है और उसके आधार पर अब जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास आई है उसकी मैं यहाँ पर बात करना चाहूँगा। तो जब ये लिंक जनरेट नहीं हुआ था तब तक अगर हम देखें तो छब्बीस हज़ार एक सीट के ऊपर कुल चौरासी हज़ार जो फॉर्म है वो भरे गए थे, ठीक है। इतने फॉर्म जो थे वो अप्लाई किए गए थे, इतने फॉर्म जो थे वो अप्लाई किए गए थे। यानी आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर चौरासी हज़ार फॉर्म जो हैं वो यहाँ पर फिल किए गए थे। लगभग लगभग अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो ये आपके तीन गुने से भी ज़्यादा का आंकड़ा है, है ना, एक सीट पर तीन गुने से भी ज़्यादा का आंकड़ा है और ये बहुत कम आंकड़ा है। देखा जाए तो ये बहुत कम आंकड़ा है। छब्बीस हज़ार जब इतनी भारी भरकम संख्या में पोस्ट रिलीज की जाती हैं तो ये आंकड़ा बहुत पार जाता है। तो वो सिर्फ आंकड़ा इसलिए कम गया था कि चौरासी हज़ार जो बच्चे थे ये वो थे जो जे टेट क्वालिफाइड थे, ठीक है। और आप सभी को पता है कि आपकी कई सालों से जे टेट कंडक्ट नहीं किया गया था और जब ये लिंक अप्लाई हुआ तो आपको जानकर ये हैरानी हो जाएगी, जी हाँ, अब बल्कि ये जो जब लिंक जनरेट हुआ था बहुत कम बच्चों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच पाई, सिर्फ चार दिन का समय दिया गया। वो सिर्फ इसलिए कि झारखंड सरकार ये भी चाह रही थी कि कंपटीशन हम ज़्यादा ना बढ़ाएं। लेकिन अब जो बच्चा है, जो स्टूडेंट है, वो बहुत ज़्यादा अवेयर है, जागरूक है, ठीक है। Maths by Himanshu sir Telegram channel अगर आप नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइएगा, मैं टाइम टू टाइम आपको अपडेट देता रहता हूं वहां पर, ठीक है। तो बच्चों ने अप्लाई किया है और अब आपको जानकर ये हैरानी होगी कि ये जो आपका चौरासी हजार का आंकड़ा है ना, ये दुगना हो गया है, ये आंकड़ा दुगना हो गया है। जी हाँ, करीब करीब आपके पिचहत्तर से अस्सी हजार, पिचहत्तर से अस्सी हजार जो फॉर्म है वो और अप्लाई किए गए हैं। तो कंपटीशन यहां पर बढ़ गया है, कंपटीशन यहां पर बढ़ गया है। करीब पिचहत्तर से पिचहत्तर से अस्सी हजार के जो फॉर्म हैं वो और अप्लाई किए गए हैं, जिसमें ज्यादातर, ज्यादातर जो हैं वो सीटेट क्वालिफाइड कैंडिडेट्स हैं और ऑब्वियस सी बात है वो झारखंड से ही हैं। तो अब ये आंकड़ा लगभग लगभग मैं देख पा रहा हूं वो दुगना हो गया है, यानी जो कंपटीशन पहले आपके साथ था अब वो दुगना हो चुका है। और अगर दुगना हो गया है तो फिर उसकी तैयारी भी आपने जमकर करनी होगी। अब मन में ये सवाल उठेगा कि सर दिन तो है नहीं, तो दिन है कितने, कि सर एग्जाम डेट क्या है, तो पहले एग्जाम डेट की भी बात कर लेते हैं अब, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको कहा था कि आज के दिन मैं आपको वो सटीक जानकारी दे पाऊंगा जो आंकड़ा मेरे पास आ चुका है, ठीक है। तो अब मैं आगे बात करूं कि एग्जाम डेट, तो देखिए अकॉर्डिंग टू नोटिस, जब नोटिस के आधार पर हम बात करें तो 10 फरवरी 2024 आपकी एग्जाम डेट थी। लेकिन आपका जो एग्जाम है, देखिए हमें ये मानकर चलना है, मैं आपको अभी बताऊं, हमें ये मानकर चलना है कि 10 फरवरी को एग्जाम होगा और हमें उसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करनी है। लेकिन जो अभी मेरे पास डाटा है, अभी जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, 26 फरवरी, छब्बीस, छब्बीस फरवरी के बाद, यानी 26 फरवरी के बाद आपका जो एग्जाम है वो यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा, ठीक है। 26 फरवरी के बाद आपका एग्जाम जो है वो कंडक्ट यहाँ पे किया जाएगा। ये मेरे पास सटीक जानकारी जो अब आई है वो मैंने आपके सामने रख दी है। 26 फरवरी के बाद आपका एग्जाम यहाँ पे कंडक्ट होगा और अगर ऐसा होता है तो आपके लिए जो दिन है, जो प्रिपरेशन का जो समय है, तैयारी का समय है, वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा।
अब ये मन में सवाल उठेगा, दुविधा उठेगी, सर Competition भी बढ़ गया है, दिन भी इतने कम है। तो देखिए, जो समय आपके लिए है वही समय बाकी कैंडिडेट्स के लिए भी है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप सारे सभी जो, अ, कहते हैं ना अभ्यर्थी हैं, वो एक ही स्थान पर खड़े हुए हैं। हाँ, हो सकता है किसी ने पहले से तैयारी करना शुरू कर दिया था, क्योंकि मैं आप लोगों को एक दो महीने पहले से अवेयर करता हुआ आया हूँ कि आप तैयारी शुरू कर दो, पढ़ दो। लेकिन होता है कि जब तक हम वो फॉर्म फिल नहीं कर लेते, हमें वो कॉन्फिडेंस नहीं आता कि सर अब इसकी तैयारी करनी चाहिए। लेकिन अब वो कॉन्फिडेंस आ गया है कि मैंने फॉर्म फिल कर दिया है, अब मुझे तैयारी करनी है, EXAM DATE भी मेरे सामने है। आ, जैसे अकॉर्डिंग टू नोटिस वो कह रहा है 10 फरवरी, लेकिन होगा 26 फरवरी के बाद, यानी फरवरी में आपका एग्जाम हो जाएगा। हाँ, ये पूरी श्योरिटी है। तो आपको अब तैयारी अगर आपने शुरू नहीं करी है या शुरू कर दी है तो आपने हिचकिचाना नहीं है, अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखना है। जो समय आपको मिला है वही समय बाकी, अ, लोगों को भी यहाँ पर मिला है। ठीक है बेटा, तो आपने क्या करना है, ये जो आपके पास समय है इसी समय के अंदर आपने अच्छे से तैयारी करनी है। अब तैयारी किस तरीके से करनी है, मैं आपको हमेशा कहता हुआ आया हूं कि ऑल ओवर इंडिया का बेस्ट कंटेंट के साथ best batch according to your syllabus आपको सुपर कोचिंग पर प्रोवाइड किया जा रहा है, टेक्स्ट बुक पर प्रोवाइड किया जा रहा है। आपने क्या करना है, आपके सामने ये नंबर है, दैट इज नंबर मैं आपके सामने मेंशन कर देता हूं, दैट इज eight seven double zero three two zero two five seven. ठीक है बेटा, तो ये नंबर है। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं एक से पांचवीं के लिए, या फिर आप तैयारी कर रहे हैं छठी से आठवीं के लिए, आपका मैथ साइंस सब्जेक्ट है, एसएसटी है, या फिर कोई भी लैंग्वेज पेपर है, लैंग्वेज पेपर जो यहाँ पर कवर कराई जाएंगी, जो कंप्लीट प्रिपेयर, प्रिपेयर कराया जाए, जिसके साथ आपका ग्रामर पोर्शन भी है और लिटरेचर भी है, यानी कि साहित्य भी है। तो इंग्लिश, हिंदी आपका जो है पूरा यहाँ पे हम कवर अप करा रहे हैं। अगर आपका, अ, अदर कोई, अ, रीजनल लैंग्वेज है, जिससे हम बात करें, कोरथा हो गया या नागपुरी हो गया, तो उसका व्याकरण सेक्शन यहाँ पर अवेलेबल होगा। पार्ट थ्री आपका पूरा कवर करा रहे हैं हम यहाँ पर। पार्ट फोर जो है पूरा कवर करा रहे हैं हम आपको यहाँ पर, अ, जिसमें आपका जो मेन सब्जेक्ट होगा वन एटी मार्क्स का, वो यहाँ पे कवर अप होगा। आप कोई भी लैंग्वेज सेक्शन अप्लाई कर रहे हैं उसमें नाइन्टी मार्क्स का आपका इंग्लिश आएगा और पूरा इंग्लिश आपका यहाँ पे कवर होगा। तो part one, part two, part three, part four अगर मैं बात करूं सिक्स टू एट के लिए, और part one, part two, part three अगर मैं बात करूं फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए, आपको यहाँ पे तैयारी कर-, तैयारी कराया जा रहा है। ठीक है, तो आप कंप्लीट प्रिपरेशन लैंग्वेज का मिलेगा इंग्लिश और हिंदी का, जिसमें आपका ग्रामर प्लस लिटरेचर है, साहित्य भी है, लेकिन अदर टू लैंग्वेज बस यहाँ पे कवर कर रहे हैं हम, उसका भी सिर्फ ग्रामर पोर्शन है, उसका लिटरेचर सेक्शन नहीं है। ये मैंने आपको पहले से क्लियर कर दिया है। हाँ, अगर आप बाकी सेक्शंस जो है आपका पार्ट थ्री, पार्ट फोर वो पूरा कवरेज है, जिसमें आपका रीजनिंग, मैथ्स, कंप्यूटर साइंस सब कुछ रहेगा।
को है ना, आपको कोई भी परेशानी है, आपने कुछ नहीं करना है, इस नंबर पर कॉल कर लेना है और आपको बैच से जोड़ दिया जाएगा। साथ ही आप डायरेक्ट कैसे जुड़ सकते हैं, आप व्हाट्सअप मैसेज करना है अपने हाई झारखंड, वहाँ से इसी नंबर से आपको व्हाट्सअप पे कोर्स एक्टिवेशन लिंक आएगा, उस लिंक से जाके आप बैच में एनरोल कर सकते हैं। आज इसकी फीस पर मैक्सिमम डिस्काउंट भी है रिपब्लिक डे के लिए, गणतंत्र दिवस है उसके अवसर पर, तो आप लोग जल्द से जल्द इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। मैं मिलूंगा आप लोगों से, और भी अगर मेरे पास कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो वो इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के लिए लेकर आऊँगा। तब तक के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा और मैक्सिमम ये इन्फॉर्मेशन बच्चों तक शेयर कीजिएगा, क्योंकि कई बच्चों तक इन्फॉर्मेशन पहुंच ही नहीं पाती है। आपका कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। आप सभी का दिन बहुत बहुत शुभ हो।